नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आपका फार्मा रोक्स के यूट्यूब एजिकेसन चनल में आज की उड़ी लेक्चार में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे नैपरोसीन एसार टैबलेट के बारे में तो हम सिखेंगे ये टैबलेट के बारे में डिटेल में कि कौन से अलग- अलग-medical conditions को ठीक करने के लिए ये मेडिकेसन को यूज किया जाता है साथ ही जाने कि उसका डोस होगे रहा क्या है फिर सिखेंगे कि कौन से अलग-अलग बीमारियों में हम उसको उप्योग कर सकते है साइड एफेक्स होगे रहा क्या डैवलप होते है उसकी प्राइज उपर तो ये कूर्स को जोइन करने के लिए आप हमें वाट्सेप कर सकते है या फिर हमारी मोबाइल अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तो अब आते हैं टॉपिक प्योर समझते हैं नेप्रोसिन दवा के बार करें तो नेप्रोक्सिन करके उसके अंदर प्रेजन्ट है मेडिकेशन की जो 750 मिलिग्राम जितना ये मेडिकेशन के अंदर प्रेजन्ट है और उसके मैनिफेक्चर के हम बात करें तो आर्पीजी लाइप साइंस जो उसके मैनिफेक्चर हैं तो आर्पीजी लाइप साइंस कि RX लिखा हुआ है उसका मतलब होता है कि यह जो medication है वो prescription based medication है naprocin SR जो है उसका brand name हो गया salt content यहाँ पर हम देख सकते है 750 mg और यह tablet को जो है वो Indian Pharma Copia के standards के according to बनाए गया है यहाँ पर manufacture का आप logo देख सकते है और blister packing के अंदर आपको 10 tablets जो है वो available होती है फिर tablet का type हम देखे तो uncoated tablet है उसके उपर कोई coating किया हुआ नहीं है बट यह sustained release type के tablet है SR का मतलब होता है sustained release tablet मतलब कि यह medication जो हो लंबे समय तक आपको action देती है तो यह आप मैं आपको एक concept clear कर वाता हूँ कि मानलो कि आप 250 mg की tablet यूज़ कर रहे है naproxine की तो यह मानलो कि आपको दिन में तीन बार लेनी पड़ रही है हर 6 गंटे के time interval पे आपको दर्द वगिरा या फिर pain वगिरा को calm करने के लिए तो उसके compare में जब आप यह SR tablet यूज़ करते तो आप दिन में एक ही बार या फिर दिन में दो ही बार यह medication लेते तो कई बार लोगों को क्या होता है कि tablet लेने में भूल जाते हैं कि 250 mg की तीन बार लेने तो कई बार dose लेने का भी मेस हो जाते तो ऐसी condition में एक ही बार समझे कि आप दिन में यह 750 mg जे tablet ले लेते तो भी enough रहते हैं और लब में तमय तक आपको दर्द वगरा से राहत मिलती हैं पर ध्यान यह रखना है कि यह जो medication है वो sedule H के अंदर आती है तो जब भी retail में बेचा जाता है तो prescription के साथ ही उसको जो भी बेची जाती है storage के हम बात करें तो moisture से जो है उसको prevent करना है और temperature 30 degree या फिर कम temperature पे store करनी होती है तो naproxine जो है एक powerful anti-inflammatory और साथ-साथ painkiller medication है कि जो non-steroidal anti-inflammatory drug class का medication है कि जिसके पास anti-inflammatory और analgesic property है और naproxine जो है उसका brand name हो गया है तब उसकी use के बारे में हम समझते हैं तो उसका पहला जो use है वो सभी तरह की headache होते है सीरदर्द होते है उसको ठीक करने के लिए use के जाते है कि चाहे वो sinus के condition है tension, migraine या फिर cluster type का आपका headache है तो ये headache को treat करने के लिए और उसको कम करने के लिए ये naproxine अचर टैबलेट ये वो use की जा सकती है उसी तरह के तरह सभी तरह के जो body pain है कि चाहे आपको shoulder में pain हो रहा है neck pain हो रहा है, back pain हो रहा है या फिर joint में किसी जगा पे pain हो रहा है, elbows में पें हो रहा है तो सभी तरह के जो pain है उसमें ये medication जो वो useful साभीत है थे कि उसमें भी especially जो हमारे joints में जब आपको pain होता है किस तरह से कि जिसको कई बार हम गट्या रोग भी कहते हैं तो उसमें भी use किया जाता है कि जो arthritis की condition है कि कि किसी भी type के joints में जो आपको दर्द होता है तो उस दोरान ये medication को prescribe की जा सकती है तो arthritis या फिर osteoarthritis, rheumatoid arthritis के condition है कि जिसको हम sought में RA कहते हैं या फिर osteoarthritis के condition है तो सभी में ये medication जो है वो काफी ज़्यादा useful साभीत होती है फिर आपको दात में दर्द हो रहा है toothache जो हम कहते हैं कि दात में दर्द हो रहा है तो उसमें भी ये medication useful साभीत होती है muscles pain कर रहे हैं आपके कि muscles training जैसे होगे मान spacial में खिचा हुई है और उसके करन आपको काफी ज़्यादा दर्द हो रहा है तो उसमें भी यह useful वाभित हो सकती है फिर heel pain कि जिसको हम AD में दर्द होना ऐसा कहते है hill जो यह bone होता है हमारा वहाँ पे दर्द होता है उसको use कर सकते हैं फिर यह वाला bug आप देखो तो normal है और यहाँ पे swelling जो है आपको देखने को मिल रही है तो यह जो swelling है inflammation है कि जिसको medical terms में ED माभी कहते हैं तो उसको ठीक करने के लिए भी नेपरोसी नेसर जीवर प्रिस्क्राइब की जा सकती है फिर menstrual periods के दोरान समझे के आपको दर्द हो रहा है काफी ज़्यदा stomach cramps जैसा हो रहा है तो उस दोरान भी यह medication ली जा सकती है फिर ankylosing spondylitis की जो condition है कि जिसके अंदर जो हमारे joints होते है specially जो spines के तो वहाँ पे जो यह सूजन आ जाती है और आगे जाके fusion होता है bonds का और bamboo spine जैसे condition produce होती है तो ऐसे conditions को भी टीक करने के लिए नेपरोसी नेसर टाबलेट यूज किये जाते है अब यह टाबलेट के dose की हम बात करें तो 750 mg की जो sustain release टाबलेट है वह दिन में आप एक बार या फिर दिन में दो बार ले सकते हैं बट एक ही बार लेने से भी आपको जे वह काफी ज़्यदा फरक पढ़ सकता है और यह medication के maximum dose के हम बात करें तो 1500 mg जितना रहता है per day में तो maximum दो ही tablet आप यूज करें दो से ज़्यदा tablet कभी भी यूज ना करें यह medication की price की हम बात करें तो जब यह आप blister purchase करते है 10 tablet का तो वह आपको पढ़ता है around 69 रुपीज के असपास फिर working के बात करें कि यह medication काम कैसे कर दें तो यह क्या करता है कि जो cyclo oxygenous जो enzymes होते हैं उनकी activity को inhibit कर देता है कि जैसे कारण आगे जाके prostaglandin जो वह काफी कम बनता है आप यहापे chart वाइस समझोगे तो आसा नहीं से समझ आएगा कि हमारे body के अंदर क्या होता है कि जो arachidonic acid होता है वो आगे जाके cyclo oxygenous enzyme को use करके prostaglandins बनता है और prostaglandins जहाँ पे बनते है जहाँ पे secret होते है तो वहाँ पे क्या होता है सूजन आ जाती है दर्द वगेरा होता है और उसके करण body में fever भी रहता है तो जब भी हम यह medication लेते तो क्या होता है कि यह जो enzyme है cox उसकी activity नहीं बिठ हो जाती है पर यह medication proper dose में ही लेनी होती है high dose में समझे कोई ले लेता है तो side effects हो सकते है जैसे कि skin के उपर आपको rashes develop हो सकते है इसके गरण फिर आपका blood pressure भी increase हो सकता है कि आप काफी ज़्यादा high dose में use करते हैं लंबे समय के लिए उसी तरह से in digestion जैसा आप feel कर सकते है फिर सीने में जलन जैसा होना आपको लगता है फिर दूसरे कुछ side effects देखे तो पेट में दर्द जैसा constipation या फिर gas बन सकती है vomiting, nausea या फिर diarrhea जैसे कुछ common side effect होते है फिर अब बात करते हैं यह medication के warning की तो मान लो आपको कोई भी non-steroidal anti-inflammatory drug की allergy है कि आपने past में acyclofenic manu use किया था salic oxib आपने use किया था diclofenic use कि थी या फिर कोई भी non-steroidal anti-inflammatory drug आपने use कि थी और अचानक से कोई allergic reaction हो गए जैसे के आखों में सुझा ना गई, lips पे सुझा ना गई patient बेहोस हो गया, काफे ज़्यादा सिर्दर्ध होने लगा आचानक से heart rate आपके increase होने लगे फिर pain होने लगा, काफे vomiting होने लगे hives develop हो लगे, difficulty होने लगे breathing करने में तो ऐसे कोई भी symptoms होए थे past में ये medications को लेने से तो इसको use ना करें फिर समझो कि किसी को liver related problem है hepatotoxicity का problem है, क्योंका liver, fatty liver के condition है या फिर stage 1, 2 या 3 कोई भी stage में है liver disease के, तो उस दोरन भी use ना करें फिर renal disease के आप patient है, आपके kidneys खराब है तो भी use ना करें, फिर पैप्टिक अलसर आपका ठीक हुआ है या फिर अभी भी पैप्टिक अलसर आपका ठीक नहीं हुआ है कोई भी condition है, या फिर duodenal ulcer है gastric ulcer है, isofagial ulcer है मनले कि पेट में कहीं भी अलसर है या फिर ठीक हो चुका है कोई history रही है आपके पैप्टिक अलसर की तो ये medication कभी भी use ना करें फिर heart disease के समझे के आप patient है, या फिर आपके coronary arteries वगरा में इस तरह से fat जमा हुआ है, blockage है वहाँ पे तो भी ये medication को आपको use नहीं करनी है, फिर बच्चों में आपको ये medication कभी भी use नहीं करनी है, कि जिनकी age below 12 है, तो उनमें कभी भी ये medication को use नहीं करें pregnancy category के हम बात करें तो ये medication की जो pregnancy category है, वो तीन अलग अलग तरीके से कि समझे कि यहाँ पे लिखा है BBD, तो पहला B का मतलब होता है कि pregnancy का first trimester के दोरान ये category B में आता है, फिर second के दोरान भी B में आता है, और समझे कि third trimester होता है अब बात करते हैं उसके drug-drug interactions की, कि कौन सी दूसरी दवायों के साथ ये medication interaction कर सकती है, तो पहला ये medication जे वो L-Skiren के साथ drug interaction कर सकती है AC inhibitors जैसे कि captopril है, lesinopril है उसके साथ उसकी interactions हो सकते हैं फिर angiotensin two receptor blockers है जैसे कि Lossartan है, वालसartan जैसी drug है, उसके साथ कभी भी combination में यूज ना करें फिर seedofovid drug है, या फिर corticosterous जैसे कि pratenisone है, lithium है, या फिर water pills जिसको हम diuretics करते हैं, जैसे कि furosemide drug है, तो उसके साथ कभी भी combination उसका ना बनाएं तो ऐसे समझे कि आपको detail में सिखना है, कोई भी दवाई के बारे में, तो आप medicine course को join कर सकते हैं, और ये course को join करने के लिए आप हमें whatsapp करें, या फिर हमारे mobile application को आप download कर सकते हैं, link आपको description box में मिल जाएगी, so good luck and all the best.